नमस्कार, सलाम न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। जैसा कि आपको पता है, पाँच विधानसभाओं में चुनाव हैं। सबसे पहले बारी मिजोरम की है। मिजोरम के साथ ही 7 नवंबर को छत्तीसगढ़ की 20 सीटों पर भी वोट डाले जाएँगे। बाकी 70 सीटों पर 17 नवंबर को मध्य प्रदेश के साथ चुनाव होगा। तो इस एपिसोड में बात छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ में खेती किसानी एक बड़ा मुद्दा है। कहा जा रहा है कि किसानों ने इस चुनाव का मुद्दा सेट कर दिया है, एजेंडा सेट कर दिया है। Congress सरकार की धान खरीदी, बोनस, कर्जा माफी, इस सबने फिलहाल ये दिख रहा है एक सीन की Congress को फिलहाल बढ़त मिली हुई है, लेकिन BJP भी यहाँ पूरी ताकत के साथ उतरी हुई है। क्या है छत्तीसगढ़ की राजनीति का गुणागणित, हमें बताएँगे छत्तीसगढ़ से वरिष्ठ पत्रकार और छत्तीसगढ़ अखबार के संपादक सुनील कुमार जी। सुनील जी, इस न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत स्वागत है। 7 नवंबर को पहले चरण का मतदान है छत्तीसगढ़ में, 20 सीटों पर वोट पड़ने जा रहे हैं और फिर 10 दिन बाद 17 तारीख को 70 सीटों पर बाकी वोट पड़ेंगे। तो अभी तक, अब क्योंकि 7 तारीख का मतदान बिल्कुल करीब आ गया है, तो कैसा माहौल है, जनता के मुद्दे क्या हैं, राजनीतिक वादे क्या हैं, जरा कुछ बताइए।
देखिए, तीन तारीख को अभी भाजपा ने अपना घोषणा पत्र जारी किया है, जिसके मुख्य मुद्दे जो हैं वो एक किस्म से Congress की चुनावी घोषणाओं का जवाब है। कुछ घोषणाओं का, सारी घोषणाओं का जवाब नहीं है। पाँच बरस पहले Bhupesh Bhagel की सरकार दो मुद्दों को लेकर सत्ता पर आई थी। पहला मुद्दा था किसानों की कर्ज माफी का, दूसरा मुद्दा था धान का समर्थन मूल्य बढ़ाकर इतना देना जितना कि हिंदुस्तान में कोई भी प्रदेश नहीं दे रहा था। तो कर्ज माफी Bhupesh Bhagel के कैबिनेट ने अपने पहले घंटे में कर दी। नौ हजार, दस हजार करोड़ की शायद कर्ज माफी थी वो किसानों की, वो पहले घंटे में कर दी सौ फीसदी ईमानदारी से। दूसरी जो बात थी धान खरीदी एक सबसे ऊँचे दाम पर लेने की, उसमें उन्होंने पहले साल तो ले लिया धान सबसे महँगे दाम पर। दूसरे साल Modi सरकार ने अड़ंगा लगा दिया कि अगर आप हमारे समर्थन मूल्य से ज्यादा पर धान खरीदेंगे तो हम आपका चावल नहीं लेंगे। ये केंद्र और राज्य के बीच एक बड़ा टकराव बना।
उस टकराव से बचने के लिए और अपना चावल केंद्र सरकार को देने के लिए Bhupesh Bhagel की सरकार ने एक रास्ता निकाला। उन्होंने केंद्र के एमएसपी पे यहाँ का धान खरीदा और किसानों को बोनस की शक्ल में राजीव न्याय योजना के नाम से साल में तीन किस्तों में बकाया पैसा दिया। तो इन पाँच सालों में Bhupesh Bhagel की सरकार ने दो बड़े वायदे पूरे किए। भाजपा के सामने आज सबसे बड़ी चुनौती यही है कि किसानों के इस मुद्दे से कैसे पार पाया जाए, जो Bhupesh Bhagel के की घोषणा है। उन्होंने धान का दाम अभी घोषित नहीं किया है क्योंकि Congress का घोषणा पत्र अभी आना बाकी है। ऐसी उम्मीद है कि इतवार को यह घोषणा पत्र आ सकता है। तो उन्होंने एक घोषणा ज़रूर कर दी है कि हम सरकार में आते ही किसानों का कर्ज माफ़ करेंगे। ये बड़ी घोषणा है ये। ये छत्तीसगढ़ के किसानों के लिए सबसे बड़ी घोषणा है। इसमें आठ दस हज़ार करोड़ रुपए लगेंगे सरकार के। इसमें करीब करीब अठारह बीस लाख किसानों को फ़ायदा पहुंचेगा। और ये छोटा राज्य है, कुल चौबीस लाख किसान धान बेचते हैं सरकार को। उसमें से अगर सत्रह अठारह लाख लोगों को कर्ज माफ़ी का फ़ायदा होगा तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा है। लेकिन भाजपा अभी तीन तारीख को जो घोषणा पत्र उसने जारी किया, उसमें कर्ज माफ़ी नहीं है। कर्ज माफ़ी का कोई ज़िक्र नहीं है। तो सत्रह घोषणाएँ की है पिछले पंद्रह दिनों में Congress पार्टी ने छत्तीसगढ़ में बड़ी बड़ी घोषणाएँ हैं। उनमें से धान के दाम को घोषित नहीं किया है Bhupesh Bhagel सरकार ने, Congress पार्टी ने। लेकिन धान के दाम इकतीस सौ रुपए क्विंटल कल यहाँ पे अभी शुक्रवार को Amit Shah घोषित करके गए भाजपा के घोषणा पत्र में, जो बड़ा दिलचस्प मामला है। मैं आज सुबह से इसके बारे में सोच रहा था तो मुझको एक बात लगी जो व्यापक महत्व की है, मैं आपको बतलाना चाहूँगा। जो किसान आंदोलन ने देश के किसानों को चर्चा के केंद्र में ला दिया था देश में, और केंद्र सरकार के सामने एक बड़ी चुनौती खड़ी की थी जिसमें केंद्र सरकार की शिकस्त हुई थी, तीन किसान कानून वापस लेने पड़े थे। छत्तीसगढ़ में Bhupesh Bhagel की सरकार ने किसानों को इतना बड़ा मुद्दा बना दिया है। पिछले घोषणा पत्र में इन पाँच सालों में इतना बड़ा घोषणा पत्र, इतना बड़ा मुद्दा बना दिया है कि भाजपा ने अपने घोषणा पत्र में इकतीस सौ रुपए क्विंटल की घोषणा करती है, जो खुद भाजपा के लोग उम्मीद नहीं कर रहे थे कि उनकी पार्टी करेगी, कांग्रेसी भी उम्मीद नहीं कर रहे थे। एक किस्म से जो पोल जंप में जो बार ऊपर सेट होता है, कि और ऊपर सेट हो गया तो अगले पोल जंप करने वाले को उसके ऊपर कूदना पड़ता है। तो छत्तीसगढ़ में किसान के मुद्दे जो हैं कुछ ऐसे ही हो गए हैं। भाजपा ने कर्ज माफ़ी के मुद्दे को छुआ ही नहीं, यानी उनके एजेंडा में नहीं है वो। भूपेश कर्ज माफ़ी की घोषणा में पहले ही जीत गए हैं, समझ लीजिए एक किस्म से। दूसरी बात यह है कि <clears throat> जो धान का दाम है वो इतना बढ़ गया है कि देश का सबसे खुशहाल किसान छत्तीसगढ़ का रहेगा, धान का किसान। अब सवाल ये उठता है कि Congress पार्टी के सामने चुनौती है इसको मैच करने की, तो ज़ाहिर है कि वो इकतीस सौ रुपया इससे ज़्यादा ही वो घोषित करेंगे। तो ये रेट की नीलामी जो है इसमें Bhupesh Bhagel जीतते दिख रहे हैं मुझको, बल्कि Bhupesh Bhagel से अधिक मैं कहूँगा छत्तीसगढ़ का किसान जीत चुका है इस चुनाव को। और मैंने कल कहीं पे कहा भी था इस बात को कि छत्तीसगढ़ की पिछली सरकार बैलेट बॉक्स से या ईवीएम मशीन से नहीं निकली थी, वो धान के खेत में उगी थी पिछली सरकार।
क्या बात जी।
ये सरकार भी धान के खेत में उगने जा रही है और ये तय हो गया है छत्तीसगढ़ का भविष्य कि अगली कई सरकारें धान के खेत में उगेंगी यहाँ पे। तो मुझको एक चीज लग रही है, आपसे कहूँ मैं, छत्तीसगढ़ के चुनाव ने जिस तरह से किसानी के मुद्दे को चुनाव का मुख्य मुद्दा बना दिया है, छत्तीसगढ़ में कोई हिंदू मुस्लिम धार्मिक ध्रुवीकरण, जाति, ये सब दूसरे और तीसरे और पांचवें नंबर के मुद्दे हो गए हैं।
जी।
सबसे बड़ा मुद्दा किसान बन गया है। ये मुझको
ये तो बहुत अच्छा है। मैं अभी इसी सवाल पे आने वाला था कि जाति धर्म इसका क्या मुद्दा है और बेरोजगारी का और उसके अदर्स मजदूरी का आ, तो छत्तीसगढ़ में किसान एक बड़ा मुद्दा है, कर्ज माफ़ी ये अच्छी बात है और धान की खरीदी मूल्य इसी से बढ़त Congress ने ले रखी है। लेकिन जैसे अभी महिला आरक्षण दिया, अभी लागू होने में उसे देर है, लेकिन इन सब का भी क्या फ़र्क पड़ेगा? और आपने बताया जैसे धर्म का मुद्दा अभी नहीं है, पर आदिवासियों के बीच किस तरह की चीज़ें हैं, कुछ हमें बताइए।
आरक्षण का मुद्दा जो है बड़ा दिलचस्प है। मैं आपको बताऊँ, छत्तीसगढ़ में भाजपा के नेता भी महिला आरक्षण का मुद्दा नहीं गिनाते। मैं आपको अगर कहूँगा आप मेरे घर चाय पीने आइएगा 2030 में या चाय नाश्ता करने आइएगा 2031 में, तो उस न्योते का कोई मतलब नहीं होता है।
जी बिल्कुल, बेशक।
Modi ने महिला आरक्षण बिल तो पास करा दिया, लेकिन उसके साथ में बाधा दौड़ में महिलाओं के लिए इतनी बाधाएँ खड़ी कर दी हैं कि उन बाधाओं को पार करने में अगले पांच से दस साल लग सकते हैं। तो उसका स्वाद खत्म हो गया। मुझको सात साल बाद किसी के चाय के न्योते की चाय का स्वाद नहीं आ सकता, मैं उसको एंजॉय नहीं कर सकता। तो महिला आरक्षण को भूल जाइए, उसका कोई मतलब नहीं रह गया है चुनाव में, पहली बात।
दूसरी बात, जाति और धर्म का आपने एक ज़िक्र किया। छत्तीसगढ़ में जाति धर्म दूसरा बहुत बड़ा मुद्दा है। पहला मुद्दा यह है कि ओबीसी आरक्षण जो कि बिहार से शुरू होकर संसद में सोनिया और राहुल के बयान तक और बाद में प्रियंका, राहुल, खड़गे इन सब के भाषणों तक, देश में ओबीसी आज सबसे बड़ा मुद्दा है। छत्तीसगढ़ में ओबीसी की आबादी जो है 40 से 50 फ़ीसदी के बीच कही जाती है। मुख्यमंत्री साढ़े तिरालीस फ़ीसदी कहते हैं, जाति जनगणना यहाँ हुई नहीं है। इतनी बड़ी आबादी है।
तो क्या इसका वादा किया गया है राज्य स्तर पर?
दूसरी इसका वादा पूरे देश के स्तर पर किया गया है। Rahul Gandhi ने, प्रियंका ने, खड़गे ने अपने हर चुनावी भाषण में हर प्रदेश में कहा है कि Congress की सरकार बनते ही जाति जनगणना करवाई जाएगी। छत्तीसगढ़ में तो कई बार कह दिया गया है ये। और छत्तीसगढ़
नहीं, जिस तरह राजस्थान में गहलोत ने शुरुआत कर दी है तो क्या Bhupesh Bhagel ने भी कुछ ऐसा संकेत दिया है?
नहीं, Bhupesh Bhagel जो हैं, उन्होंने यहाँ पर ओबीसी को आरक्षण देने के लिए एक ओबीसी का क्वांटिफाइबल डेटा तैयार करवाया है, जिसको हेड काउंट कहते हैं, जो शायद राशन कार्ड के मार्फत हुआ है, जो सेकेंडरी डेटा सोर्सेस से हुआ है, ऐसा हो चुका है। उसको अभी पब्लिक नहीं किया गया है, लेकिन उसी के आधार पर ओबीसी आरक्षण को 27 फ़ीसदी करके विधानसभा ने पास किया है, जो राज्यपाल के पास पेंडिंग है। दो दो राज्यपाल हो गए, वो पेंडिंग है अभी। तो ओबीसी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। Congress और भाजपा इन दोनों पार्टियों ने छत्तीसगढ़ के चुनाव में सबसे ज़्यादा है ओबीसी को टिकटें दी है, सबसे ज़्यादा दोनों ही पार्टियों ने बढ़ चढ़कर टिकटें दी है कि एक दस साहू को टिकट दे रहा है, दूसरा ग्यारह साहू को टिकट दे रहा है, इस किस्म का। ओबीसी बहुत बड़ा मुद्दा है छत्तीसगढ़ के चुनाव में। तो गैर आदिवासी, गैर शेड्यूल्ड कास्ट, उनको दलित कहने में थोड़ा आपत्ति यहाँ हो रही है। और गैर ओबीसी, इन तबकों को अगर छोड़ दें तो बाकी जो तथाकथित सवर्ण तबके जो कहलाते हैं, गिने चुने चार छह फ़ीसदी, उनके लिए छत्तीसगढ़ में चुनावी संभावनाएँ घटते दिख रही हैं, बहुत ही कम होते दिख रही हैं। तो ये जाति का मुद्दा हुआ। अब हम धर्म के मुद्दे पे आ जाएँ तो छत्तीसगढ़ में धर्म का हाल यह है कि मुस्लिम और मुस्लिम और ईसाई, ये दोनों तबके जो हैं, ये मदर टेरेसा के आश्रम के बच्चों जैसे हो गए हैं। इनके कोई माँ बाप नहीं रह गए यहाँ। भाजपा तो थी भी नहीं कहीं कभी इन तबकों की माँ बाप। प्रदेश की Congress पार्टी और Congress सरकार ने भी इनको अवांछित सरकार की तरह झाड़ी के किनारे नाली के पास छोड़ दिया है।
इन तबकों के साथ जितने तरह की हिंसा छत्तीसगढ़ में हो सकती है, जितनी हिंसक घटनाएँ घट रही हैं, इनके खिलाफ जितने हिंदुत्व के फतवे दिए जा रहे हैं, उस पर Congress पार्टी और प्रदेश की Congress सरकार ये कुछ भी नहीं कर रहे हैं। ये पुलिस की ज़िम्मेदारी भी पूरी नहीं कर रहे हैं, ये सरकार की ज़िम्मेदारी भी पूरी नहीं कर रहे हैं। ये पार्टी भी इन तबकों को ओवरलुक कर रही है। शायद इसका, इसकी एक वजह यह है कि भाजपा जानती है कि मुस्लिम और ईसाई के लिए हम सिर भी कटा देंगे तो भी इनके वोट नहीं मिलेंगे। और Congress शायद ये मानती है कि हम के, हम इनके सिर कटने पे भी मरहम लगाने नहीं जाएँगे तो भी बचे हुए सिर हमारे ही पास आएँगे। तो ये बड़ी दर्दनाक हालत है छत्तीसगढ़ में अल्पसंख्यकों की। इनकी आबादी चार फ़ीसदी से कम है सबकी मिलाकर। तो ये किसी की संतान नहीं रह गए, ये पूरी तरह से बेघर हो गए, राजनीतिक रूप से ये बेघर हो गए। इनके साथ हो रही हिंसा से इनको बचाने के लिए कोई राजनीतिक दल नहीं है।
तो हम छोटी छोटी अगर बात करें और कुछ तो अब आया बेरोजगारी, जिस तरह देश में बेरोजगारी और महँगाई का मसला है, क्या छत्तीसगढ़ में भी वो कोई मुद्दा है?
छत्तीसगढ़ में बेरोजगारी मुद्दा है, यहाँ पर बेरोजगारी भत्ता भी Bhupesh Bhagel ने लागू किया है। उसके साथ शर्तें कुछ इतनी कड़ी जोड़ दी हैं कि जो रजिस्टर्ड बेरोजगार हैं यहाँ पे, उनके शायद दस फ़ीसदी लोग भी उस बेरोजगारी भत्ते को नहीं पा रहे हैं। उसकी शर्तें कुछ ऐसी कड़ी हैं। वैसे भी वो भत्ता दो साल के लिए घोषित किया गया है और दो साल के बाद वो भत्ता बंद हो जाएगा। बेरोजगारों से उम्मीद की जाती है कि वो खुद रोज़गार ढूंढ लेंगे। रोज़गार के नए अवसर छत्तीसगढ़ में कम पैदा हुए हैं इन पाँच वर्षों में। जो पढ़ लिख लिए हैं गाँव के नौजवान, वो अपने परिवार के साथ खेत में काम करना नहीं चाहते, मिट्टी और कीचड़ में काम करना नहीं चाहते हैं। वो सरकारी नौकरी के चक्कर में रहते हैं। सरकारी नौकरियाँ बेरोजगारों का अकेला आकर्षण है यहाँ पर। वो और कोई मेहनत का काम करना नहीं चाहते हैं। सरकारी नौकरियाँ सीमित हैं। सरकारी नौकरियाँ देने के संस्थान जो हैं वो भ्रष्टाचार के गंभीर आरोपों से घिरे हुए हैं। सरकारी नौकरियों के हर संस्थान, बड़ी बड़ी हर सरकारी नौकरियों के चयन जो है वो भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरे हुए हैं। उनकी जाँच चल रही है, मामले अदालतों तक पहुँचे हुए हैं।
हाँ आपने कहा जैसे एक सरकारी नौकरी आकर्षण है, लेकिन एक मजबूरी भी है कि एक खेत से एक पूरा परिवार नहीं पल पाता, जिस तरह की आजकल व्यवस्था है, जिस तरह की कीमतें हैं।
ये, ये बात छत्तीसगढ़ में सच नहीं रह गई है।
जी
छत्तीसगढ़ में जितना दाम मिल रहा है, खेत से परिवार पल सकता है, लेकिन एक शहरी ज़िंदगी नहीं मिल सकती किसान की औलाद को।
जी, ये तो है। अच्छा, मैं बस एक आखिरी सवाल, जो अब सात तारीख को वोट हो रहा है, बस्तर संभाग है और इलाका है आसपास का, बीस सीटें, इसमें किस तरह के मेन मुद्दे हैं, किस तरह की बातें हैं, जनता का रुझान क्या है?
अभी तक हमने इन 20 सीटों के मुद्दों को छुआ भी नहीं था, खासकर वो 12 सीटें जो कि आदिवासी सीटें हैं, जिनमें 11 बस्तर में है, एक बस्तर के बाहर है आदिवासी सीट। इन 12 सीटों पे आदिवासियों के सामने दो बड़े मुद्दे हैं। एक मुद्दा है पेशा कानून, जिस पेशा कानून में उनको पांचवी अनुसूची के इलाकों में एक हक मिलना चाहिए, अपने मर्जी के फैसले करने का हक ग्राम सभा को मिलना चाहिए आदिवासी इलाकों में, जो कि संविधान में लिखा हुआ है।
जी। बेशक।
उसके रूल जब फ्रेम किए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने, तो उसने बहुत चतुराई से, बहुत शातिरपने से इस सरकार ने उसमें अनुमति, ग्राम सभा की अनुमति को बदल दिया और कह दिया कि ग्राम सभा से परामर्श किया जाएगा। जैसे मैं आपकी ये लाल जैकेट आपसे मांगूं कि मुझको आपकी ये लाल जैकेट चाहिए, तो मैं आपकी अनुमति ले रहा हूं। अब मैं आपको कहूंगा मैं आपकी ये लाल जैकेट ले रहा हूं, आप जो भी आपत्ति करें, मैंने परामर्श कर लिया तो मैं आपकी लाल जैकेट ले सकता हूं। कुछ ऐसा सरकार ने पेशा कानून के साथ किया है। आदिवासियों के एक तबके में इसको लेकर नाराजगी है। बस्तर के बहुत से जिलों में आदिवासी जहां पर ईसाई बन रहे हैं और जहां हिंदुत्व की ताकतें उन पर लगातार हमले कर रही है, और ये सरकार उनमें से किसी आदिवासी को हमले से बचा नहीं रही है। न Congress पार्टी हमदर्दी देने जा रही है, न इसकी सरकार, न इसकी पुलिस वहां हमला झेल रहे ईसाई आदिवासियों को बचा रही है। उनके मन में एक रंज है कि हम ईसाई बन गए तो इनको, हमको इस, इस हिंदुत्व तो मार रहा है, लेकिन कांग्रेसी और सरकार हमको बचा नहीं रही है। ये दूसरा रंज है वहां पर आदिवासी इलाकों में। इन दोनों का मिला जुला असर देखने मिलेगा वहां। ये कैसा असर होगा इसका अंदाज लगाना मुश्किल इसलिए है कि करीब आधा दर्जन तीसरी पार्टियां जो हैं या तीसरी ताकतें जो हैं वो भी वहां मैदान में हैं, जिनमें Congress जिनमें Congress छोड़कर निकले अरविंद नेताम की हमर राज पार्टी है, बसपा है, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी नाम की आदिवासी पार्टी है, आम आदमी पार्टी भी बड़े अनमने ढंग से यहाँ लड़ रही है।
जी।
वो जोर शोर से मैदान में आई थी, अब अब कानाफूसी के अंदाज में प्रचार कर रही है, Congress के खिलाफ नहीं है। शायद ये इंडिया गठबंधन की मजबूरियां यहाँ काम कर रही हैं आपके साथ में। इनके अलावा भी यहाँ अजीत जोगी की पार्टी, वहाँ जोगी Congress भी है, वहां पर वहाँ कुछ और छोटे दल भी हैं वहां मैदान में। तो वहां का सीन जो है वो धुंध से भरा हुआ है। जो कल परसों दिल्ली में जो धुंध था, जैसे उससे ज्यादा धुंध यहाँ के आदिवासी इलाकों में है। लेकिन बस्तर के साथ ही बाहर की आठ सीटों पर भी मतदान हो रहा है, जिनमें एक एक सीट जो है आदिवासी सीट है, एक दलित सीट है शेड्यूल कास्ट की, और बाकी जनरल सीटें हैं। इनमें दो बड़े चुनाव क्षेत्र हैं। डॉक्टर रमन सिंह जो भाजपा के बड़ा चेहरा है, उनका चुनाव क्षेत्र है, और Congress का जो अकेला मुस्लिम विधायक और मंत्री है मोहम्मद अकबर, उसका चुनाव क्षेत्र कवर्धा है, जहां पिछले दो साल से कम्युनल टेंशन लगातार चल रहा है। जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से लगी हुई एक और कॉन्स्टिट्यूएंसी, वहां सात तारीख को नहीं है पोलिंग, वहां सत्रह को है, लेकिन लगी हुई कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वहां पर सांप्रदायिक हिंसा में तीन हत्याएं हुई थी। तो ऐसा कम्युनल पोलराइजेशन का, रिलीजियस, कम्युनल और कास्ट पोलराइजेशन का इलाका है ये, उसमें भी चुनाव है और आदिवासी इलाकों में भी चुनाव है। इन दोनों के मुद्दे बिल्कुल अलग अलग हैं, लेकिन मुद्दे जलते सुलगते हैं। और ये मुद्दे जो हैं, ये किसी भी महिला आरक्षण, किसी भी ओबीसी आरक्षण, किसी भी कर्ज माफी, इससे खासे परे हैं। कुछ हिस्से में कर्ज माफी और धान है, लेकिन बस्तर का हिस्सा जो है उसमें दूसरे मुद्दे हावी हैं कर्ज माफी और धान के मुकाबले। मिला जुला असर है, मिले जुले मुद्दे हैं। ये देखना है कि बेसहारा मुस्लिम आदिवासी किधर जाते हैं।
हाँ, तो कुल मिलाकर Congress के प्लस माइनस दोनों आपने गिना दिए और BJP भी कोशिश अपनी कर रही है। अब देखना होगा मतदाता क्या रुख अपनाता है। आप हमसे जुड़े और हम चाहेंगे कि आगे भी आप अगले जब दौर का चुनाव हो उसमें हमें ज़रूर अपनी राय, अपना मशवरा, अपनी विश्लेषण दें। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, शुक्रिया, धन्यवाद। तो आपने सुना सुनील कुमार जी से कि छत्तीसगढ़ के क्या मुद्दे हैं। खासतौर से उन्होंने भी बताया कि खेती किसानी यहाँ एक अहम मुद्दा है और उनका कहना है कि सरकार जो है ईवीएम से या बैलेट बॉक्स से नहीं निकलेगी, बल्कि खे धान के खेतों में उगेगी। पिछली सरकार भी धान के खेतों में उगी थी और इस बार भी धान के खेतों में, यानी किसान जिसके साथ होंगे वो सरकार यहाँ फिर बनने जा रही है। तो क्या रहेगा इन 20 सीटों पर जो आने वाली 7 तारीख को जिस पर मतदान है, उसके बाद 70 सीटें हैं जो मध्य प्रदेश के साथ जिन पर वोट डाले जाएंगे। इस पर हम अगले एपिसोड में भी चर्चा करेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ, न्यूज़ क्लिक को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमें आपके साथ की बहुत ज़रूरत है। शुक्रिया।